हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, मेरा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टैब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूँ uniform convergence of the series and Weierstrass M test क्या होता है, ये हम डिस्कस करेंगे। पर स्टूडेंट, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि uniform convergence of the sequence ये आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस ऑफ सीक्वेंस समझेंगे तो आपको यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस ऑफ सीरीज समझ में आएगा। और यहाँ पे तीन टेस्ट होते हैं, one is Weierstrass M test है, then Abel test है, देन डिस्ट्रिक्ट टेस्ट है। ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं इन अपकमिंग क्लासेस में। सो, आज मैं आपके सामने सीरीज ऑफ फंक्शन डिस्कस करने वाला हूं और कैसे वहां पे हम ये पता करते हैं कि सीरीज ऑफ फंक्शन कन्वर्जेंट है या नहीं है। और वैसे यहाँ पे कन्वर्जेंट वर्ड यूज नहीं किया जाता, यहाँ पे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट वर्ड यूज किया जाता है। पर इससे पहले मेरे जो वीडियोस हैं जिसमें मैंने यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस ऑफ सीक्वेंस समझा रखा है, वो आई टेप पे जाके देख लीजिए या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद ये पढ़ेंगे तो आपको अच्छा समझ में आएगा। तो सुन देखिए। सो स्टूडेंट, सीरीज ऑफ फंक्शन क्या होता है? जैसे हमारे पास सीरीज ऑफ रियल नंबर होता है वैसा ही कंसेप्ट होता है, बट यहाँ पे फंक्शन होता है, बस ये थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। तो let D is subset of R and f n x be the sequence of function, right. जो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस हम सीक्वेंस का बात करते हैं, है ना, वो यहाँ पे हमारे पास sequence of function है on D to R. Then जितने भी हमारे पास सीक्वेंस की जो टर्म्स होती है उसका अगर हम समेशन ले लें और इनफाइनाइट सम करें तो यहाँ पे जो हमारे पास इस टाइप की जो टर्म्स मिलती है इसको बोलते हैं हम सीरीज ऑफ फंक्शन, राइट। अब ये टाइप की जो सीरीज ऑफ फंक्शंस होती है यहां पे हम पता करेंगे कि यार ये हमारे पास कन्वर्जेंट है कि नहीं है। तो अगर ये होगी तो हम इसको बोलेंगे यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट। पर मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जब मैंने आपको सीरीज ऑफ रियल नंबर बताया था तब वहां पे हमने बात करी थी SOPS, that is sequence of partial sum, वो का वो कंसेप्ट हम यहां यूज करने वाले हैं। पर मैं आपके सामने एक एग्जांपल देता हूं कि जैसे हमारे पास जो सीरीज ऑफ फंक्शन होता है वो इस टाइप की हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, टर्म्स होती है। नॉर्मली जब हम रियल नंबर की सीरीज की बात करें तो वहां पे x नहीं आता है, वहां पे सिर्फ n आता है और उसके कन्वर्जेंस की हम बात करते हैं। अब यहाँ पे क्या है स्टूडेंट, x भी आ जाता है और n भी आ जाता है, राइट। तो x की अलग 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 वैल्यू पे हमें हमारे पास यहाँ पे बहुत सारी क्या मिलती है, सीरीज मिलेगी, राइट। अब उन सभी सीरीज को हम चेक कर रहे हैं कि यार वो हमारे पास कन्वर्जेंट है या नहीं है। x की अलग अलग वैल्यू, जैसे हमें बोला जा रहा है कि x is greater than equal to zero, तो उसमें हम यहाँ पे चेक करते हैं, हमें बोला जा रहा है कि x is belongs to r, तो ये हमारे पास x मतलब ये जो फंक्शन है एफ एक्स है, है ना, उसकी हमारे पास अलग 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 हमारे पास क्या मिलेगी, सीरीज मिलेगी। उन सभी सीरीज के बारे में पता लगाना है कि उन सभी टाइप की जो सीरीज है उसका बिहेवियर कैसा है, क्या वो कन्वर्जेंट है कि नहीं है, तो वो हम कैसे यहाँ पे पता लगाएंगे। तो उसके लिए पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे हम एसओपीएस के बारे में आइडिया होना चाहिए, that is sequence of partial sum. अगर हमारे पास कोई भी सीरीज दे रखी है तो हम क्या करते हैं, उसका सब पहली टर्म तक का सम, दैट इज एस वन लेंगे, एफ वन एक्स हो जाएगा।
एस टू एक्स लेंगे that is first two term का सम, एस थ्री मतलब फर्स्ट थ्री टर्म का सम, ऐसे हम यहाँ बात करेंगे S n x that is first n term का सम लेंगे, राइट। ये हम इस तरह से लिखते हैं। Then the sequence S n is said to be the sequence of partial sum. जो ये हमारे पास सीक्वेंस बनती है, लाइक जो भी हमने यहाँ पे टर्म ली, तो इसके अंदर हम बात करें यहाँ पे जैसे एस वन फिर एस टू फिर एस थ्री, इस टाइप से हमारे पास यहाँ पे क्या मिलती है, सीक्वेंस मिलती है, राइट। तो ये टाइप की जो सीक्वेंस होती है, इस सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं, sequence of a partial sum, right. अब बात करते हैं सुन, इसका सीरीज से क्या कनेक्शन है। आपके मन में सवाल उठेगा सर क्यों हम ये पढ़ रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि यहां पे जो इसका रिजल्ट है वो आप समझ में आएगा तो आपको इसका रिलेशन पता पड़ेगा क्यों हम ये पढ़ रहे हैं। तो फर्स्ट यहां पर रिजल्ट होता है कि the S O P S S, अगर ये एस एन जो हमने सीक्वेंस ली है इज पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट, अगर ये पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है तो वो जो सीरीज एफ एन एक्स होगी वो भी क्या होगी, पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट होगी, है ना। पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट क्या है तो आपको IT पे जाके समझना पड़ेगा, इस पर मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है। Second, the S O P S S N is uniformly convergent on R. अगर ये हमारे पास एस एन जो सीक्वेंस है एस ओ पी एस की, ये अगर यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है तो हमारे पास जो सीरीज होगी एफ एन एक्स, ये भी हमारे पास क्या होगी, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगी डोमेन के अंदर, राइट। अब यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट का कंसेप्ट भी मैंने बता रखा है, वो आप जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं आगे। सो एग्जांपल देखिए, the series of function one plus x plus x square up to infinite जा रहा है और एक्स यहाँ पे जीरो टू वन के बीच में, जहां पर ये हमारे पास इधर से क्लोज्ड है, उधर से हमारे पास क्या है, ओपन है, मतलब ये इस टाइप का इंटरवल है, है ना। तो ये जो सीरीज होती है इस इंटरवल के अंदर कन्वर्जेंट होती है, पर ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होती है, राइट। अब आप बोलोगे सर कि यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट क्यों नहीं होती है, तो हम पता करें कि यार क्यों नहीं होती है, तो हम क्या करेंगे, इसका एसओपीएस लेंगे, राइट। अगर मैं इसका एसओपीएस की बात करूं तो इसका एस वन हमारे पास क्या आएगा, वन आएगा, इसका एस टू क्या आएगा, वन प्लस एक्स आएगा, इस टाइप से इसका जो एस थ्री आएगा वो क्या आएगा, वन प्लस तीन टर्म तक का सम, राइट। इसी टाइप से हम एस एन लेंगे तो यार ये क्या आएगा, one plus x plus x square, right, up to हमारे पास क्या आएगा, ये एक्स एन आएगा। अब इसका सीक्वेंस लेते हैं, राइट। तो सीक्वेंस हम जानते हैं, इस सीक्वेंस को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे ये एंथ टर्म लेते हैं, राइट। अब एंथ टर्म जो एस एन है हमारे पास, इसको हम देखें यहाँ पे, तो सुन ये हमारे पास इसकी जो एस एन होगा वो हमारे पास क्या होगा, मैं इसको एस एन लिखता हूँ। तो हम जानते हैं कि हमारे पास अप टू एन टर्म का सम है, और एन टर्म का सम का हमारे पास फार्मूला क्या होता है, सुन हम जानते हैं कि अगर हमारे पास कोई भी सीरीज है तो उसका जो एन टर्म का सम होता है वो होता है a one minus r power n one minus r, ये हमारे पास होता है, जहां पर आर की वैल्यू हमारे पास कितनी रखी, एक्स दे रखी, ए हमारे पास वन है, तो यह रहेगा one minus x power n one minus x, right. अगर हम इसका limit n tends to infinite पे चेक करें कि यार देखो अल्टीमेटली जब भी हम सीक्वेंस की कन्वर्जेंस की बात करते हैं तो हम limit n tends to infinite पे चेक करते हैं कि उसकी वैल्यू क्या आ रही है, राइट। पर जैसे हम limit n tends to infinite रखेंगे तो चूंकि जो x है वो जीरो से वन के बीच में, वन नहीं जा रहा है, वन से छोटा है, तो हम जानते हैं यहाँ पे कोई भी वैल्यू है, जैसे मान लीजिए आपने वन बाई टू रख लिया तो one by two power n है तो एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे जीरो ही जाएगा, राइट। तो अल्टीमेटली जैसे हम एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट रहेंगे, right, limit n tends to infinite लें इसका हम लोग यहाँ पे, है ना, limit n tends to infinite ले, तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो आएगा, तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, one upon one minus x हो जाएगी, राइट, जो कि एक्स हमारे पास क्या है, जीरो और वन के बीच में। This sequence convergence zero to one, ये हमारे पास सीक्वेंस है, ये क्या रहा है, जीरो टू वन के बीच में क्या कर रही है, कन्वर्ज कर रही है। But student this S n x is convergence one upon one minus x, ये यहाँ पे one upon one minus x को क्या कर रही है, कन्वर्ज कर रही, पर ये यूनिफॉर्मली कन्वर्ज नहीं कर रही। क्योंकि यूनिफॉर्मली कन्वर्ज क्यों नहीं कर रही, क्योंकि ये हमारे पास जीरो और वन के बीच में क्या है, ये बाउंडेड नहीं है, क्लियर है। क्योंकि जैसे अगर आप ये एक्स टेंड्स टू वन लगे, अल्टीमेटली इसके एंड पॉइंट्स हम चेक करें तो एंड पॉइंट्स पे जब एक्स टेंड्स टू वन लेंगे तो ये क्या हो रहा है, डिफाइन नहीं होगा, डज नॉट एग्जिस्ट आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्या होगा, ये कन्वर्जेंट तो होगा बट ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा because of this reason, right. तो यहाँ पे एसओपीएस हम इस तरह से आइडिया लगा के पता कर सकते हैं कि ये हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है। पर हम बात करेंगे तो वो थोड़ा सा लाइक टिपिकल हो जाता है इस तरह से चेक करना, तो यहाँ पे हम टेस्ट को यूज करते हैं, जैसे आबेल है या फिर डिस्ट्रिक्ट है या फिर हमारे पास Weierstrass M Test है, तो इनसे हम यहाँ पे पता लगा सकते हैं। सो सुन क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि test the uniformly convergence of this. तो सुन यहाँ पे हमारे पास दे रखा है और उसका हमें यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस पता करना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले n is equal to one two three steps इसको हम यहाँ पे खोलेंगे। अब इसका हम एसओपीएस पता करते हैं। तो सुन मैं सबसे पहले लेता हूँ एस वन, ये हमारे पास आएगा x into x plus one, तो इसको मैं लिख सकता हूँ one minus one upon x plus one, इस तरह से हम इसको यहाँ पे लिख सकते हैं। इसी टाइप से जब हम एस टू लेंगे तो यार एस टू हमारे पास क्या आएगा, टू टर्म तक का सम, तो ये x into x plus one plus x upon x plus one into two x plus one. इसमें जब इसको सम करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा one minus two x plus one, इसकी वैल्यू आ जाएगी, राइट। इसी तरह से जब आप पता करते जाएंगे तो सुनिए यहाँ पे जब एस एन आएगा तो ये आएगा one upon one minus n x, यहाँ पे हमारे पास ये आ जाएगा एन एक्स आएगा, राइट। सुनिए आएगा one upon n x plus one आ जाएगा, राइट। अब हम ये बात करते हैं कि इस एस एन एक्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि ये सीरीज हमारे पास कन्वर्जेंट है या नहीं है। अगर ये हमारे पास पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है तो ये पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट होगी, अगर ये हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है तो ये भी हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगी, राइट। पर हमारे पास यहाँ पे Pointwise Limit निकालते हैं इसकी कि यार इसकी Pointwise Limit क्या आ रही है इस इंटरवल जीरो टू इन्फिनाइट में, राइट। तो मैं क्या करता हूँ सुन, सबसे पहले मैं बात करता हूँ एस एन एक्स की Pointwise Limit, मतलब मैं इसको इस तरह से लिखते हैं सुन, यहाँ पे अगर मैं इसकी Pointwise Limit निकालें तो ये आता है limit n tends to infinity S n, इसकी वैल्यू जो आती है वो एस आती है और इसको हम यहाँ लिखते हैं सुन एन, जब हमारे पास एक्स की वैल्यू जीरो होगी, राइट, जब जीरो होगी एक्स की वैल्यू तो हम जानते हैं कि एक्स की वैल्यू जीरो पे हमारे पास ये क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। पर जैसे ही हम यहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो से आ, हम लोग open interval zero to infinite लें तो हम जानते हैं कि एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, इन्फाइनाइट हो जाएगी। तो वन अपॉन इन्फाइनाइट मतलब ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन हो जाएगी, राइट। अब हम जानते हैं कि ये जो एस है इसकी Pointwise Limit है वो कंटिन्यूअस नहीं है, और अगर किसी भी सीक्वेंस की अगर हमारे पास Pointwise Limit कंटिन्यूअस नहीं है तो वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होती है। अगर ये S n x uniformly convergent नहीं है तो यार ये भी हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा। तो इस तरह से हम इसको बहुत ईजिली यहाँ पे पता कर सकते हैं। तो यही हमने यहाँ पे करने की कोशिश करी, सुनिए है। So S x is not continuous at x is equal to zero, और अगर ये कंटिन्यूअस नहीं है तो जो एस एन एक्स होगा वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा, और अगर S O P S uniformly convergent नहीं है तो हमारे पास जो सीरीज होगी वो भी यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा। इस तरह से हम बहुत इजीली इसको यहाँ पे कर सकते हैं। सो नेक्स्ट देखिए आगे, अब बात करते हैं सुनिए यहाँ पे कोचीज जनरल प्रिंसिपल क्या होता है। ये अच्छा अच्छा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। सो सुन कोची जनरल प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर हमारे पास कोई भी सीरीज है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है क्लोज इंटरवल एबी में, तो हर एप्सिलॉन के लिए एक ऐसा एम एग्जिस्ट करेगा कि जैसे जैसे हम उसकी उससे आगे बढ़ेंगे, मतलब एम से बड़ी वैल्यू लेंगे, तो जो सीरीज का बिहेवियर है वो इस टाइप से होना स्टार्ट कर देगा, राइट। मतलब जितने भी हमारे पास एन से बड़ी जितने भी फंक्शंस लेंगे सीरीज वाले, राइट, उनका सम करेंगे तो उनका सम जो होगा वो एप्सिलॉन से क्या होगा, छोटा होगा, राइट। तो यहां पे Weierstrass M Test जो होता है यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस के लिए वो यहां पे यूज आता है। अब वो क्या होता है मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि Weierstrass M Test क्या होता है। कोई भी सीरीज है will uniformly convergent in close interval a b if there exist a convergent series M n such that this f n x is less than equal to m n. सुनिए, एक तरह से कंपैरिजन टेस्ट टाइप का होता है, जो हम लोग सीरीज में कंपैरिजन टेस्ट पढ़ते हैं, डिक्टो यहाँ पे यूज हमें करना है। बस ध्यान देना है कि जो भी आप एम एन लो उसके अंदर एक्स इंक्लूड नहीं होना चाहिए, राइट। वहां पे जितनी भी टर्म्स होनी चाहिए वो सब क्या होनी चाहिए, एन पे डिपेंड करनी चाहिए, क्लियर है। ये ध्यान देने की जरूरत है। तो इसका प्रूफ क्या होता है, इस प्रूफ समझ लेते हैं कि जो भी हमारे पास समेशन एम एन है is convergent by the Cauchy principle. अगर हम जानते हैं कि यहाँ पे कि ये जो एम एन है ये हमारे पास यहाँ पे क्या कन्वर्जेंट है, तो अगर ये कन्वर्जेंट होगा तो बाय कोची प्रिंसिपल हम जानते हैं कि जैसे हम m plus n n m n plus one लेंगे, एम एन प्लस टू लेंगे, एम एन प्लस वन लेंगे, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, लेस देन एप्सिलॉन होगी। अब हम जानते हैं कि अगर ये एप्सिलॉन से छोटा है और हम यहाँ पे बिहेव जानते हैं कि अगर दोनों तरफ मैं समेशन लगाऊं, राइट, अगर इस पे भी समेशन लगा दूं, इस पे भी समेशन लगा दूं, तो हम जानते हैं कि summation f n x is less than equal to summation m n x हो जाएगा, और समेशन एम एन एक्स जो वो एप्सिलॉन से छोटा है तो इसका मतलब समेशन एफ एन एक्स भी होगा वो एप्सिलॉन से छोटा हो जाएगा, और समेशन एफ एन एक्स अगर एप्सिलॉन से छोटा है तो वो इस टाइप की कंडीशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। इसका मतलब एफ एन एक्स भी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। ये कंसेप्ट हम यहाँ पे इसको बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं, और मैं आपको बताना चाहता हूँ कैसे हम इसको यहाँ पे प्रूव करेंगे। देखिए आप, हम जानते हैं कि f n x is less than equal to m है। मैंने आपको बोला था कि हम वन रखेंगे फिर टू रखेंगे, अगर आगे के कोई भी वैल्यू रखते जाए तो उसके लिए ट्रू है। तो मैं यहाँ पे एन प्लस वन रखा तो m n n plus one हो जाएगा, एन प्लस टू दिया, फिर सबको मैंने ऐड किया तो ये इससे क्या होगा, छोटा होगा, और हम जानते हैं कि वो एप्सिलॉन से छोटा है तो यार ये भी हमारे पास क्या आएगा, एप्सिलॉन से छोटा आ जाएगा, राइट। और अगर ये एप्सिलॉन से छोटा आएगा तो एफ एन एक्स हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो जाएगा क्लोज इंटरवल ए बी में। पर ये हम जानते हैं कि जो एम एन है वो क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होना चाहिए, उसमें सभी टर्म्स क्या होनी चाहिए, एन पे, मतलब फंक्शन जो होना चाहिए वो एन पे डिपेंड करना चाहिए, एक्स पे नहीं होना चाहिए, राइट। एग्जांपल देखते हैं, जैसे हमारे पास दे रखा है one upon n cube n power four x square, तो आप क्या करो, यहां से एक्स को हटा दो, तो वन अपॉन एन क्यूब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि one upon n cube plus n power four x square, तो हम जानते हैं इसको हम ऐसा लिख सकते हैं वन अपॉन एन क्यूब, ये इससे छोटा होगा, राइट। अगर ये इससे छोटा है, हम जानते हैं अगर ये बाय पी सीरीज कन्वर्जेंट है तो यार ये भी हमारे पास क्या आ जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा, और इजीली हम यहाँ पे इसको यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट कह सकते हैं कि अगर ये हमारे पास कन्वर्जेंट है तो ये हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। और हम जानते हैं कि अगर ये हमारे पास कन्वर्जेंट है तो ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट भी होता है, क्लियर है। और ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है तो ये भी क्या होगा हमारे पास, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा, राइट। तो वही कंसेप्ट हम यहाँ यूज करते हैं। इसको अगर टेक्निकली देखा जाए तो हम ये जानते हैं यहाँ पे कि एक्स स्क्वायर जो होगा वो जीरो और जीरो से बड़ा होता है, तो n power four x square भी जीरो और जीरो से बड़ा हो जाएगा। अगर इसमें एन क्यूब ऐड कर दें तो यार एन क्यूब दोनों तरफ ऐड कर दे तो हम जानते हैं कि ये इससे क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। और अगर ये हमारे पास, अगर हम इसको रेसिप्रोकल कर दें तो ये उल्टा रिलेशन हो जाता है, राइट, है ना। हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कि वन अपॉन एन क्यूब जो होगा यहाँ पे हमारे पास plus n power four x square, जब इसको उल्टा करेंगे तो ये लेस देन हो जाएगा वन अपॉन एन क्यूब से, और अगर ये यूसी है तो ये भी हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो जाता है, राइट। तो इस तरह से बहुत इजीली हम यहाँ पे इसको कर सकते हैं, इसको आप यहाँ पे इजीली इस तरह से समझ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल समझने की कोशिश करें, पर इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंट कंसेप्ट होता है, क्योंकि जब हम बात करते हैं कि मैंने आपको अभी बताया था कि यार एफ एन एक्स जो होता है, है ना, अभी मैंने आपको बताया था कि एफ एन एक्स होता है वो लेस देन इक्वल टू क्या होता है, एम एन होता है। तो अल्टीमेटली जो एम एन होता है वो इस एफ एन एक्स की क्या होती है, मैक्सिमम वैल्यू होती है, राइट, है ना। भाई ये मैक्सिमम वैल्यू भाई इससे छोटा ही होगा एफ एन एक्स, इसका मतलब एम एन जो होगा वो एफ एन एक्स की क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू। कभी कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पर जैसे यहाँ पे ऊपर एक्स आ गया, अगर ऊपर एक्स नहीं होता, ऊपर सिर्फ वन होता तो फिर तो हम कंपैरिजन वाला काम कर सकते थे कि summation less than one by n आ रहा है तो हम बोलते थे कि यार वन बाय एन जो होता है वो डाइवर्जेंट है, तो हम इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते, राइट। पर यहाँ पे ऊपर एक्स आ गया तो यार वो वाला कंसेप्ट थोड़ा सा हमारे लिए टेक्निकली गड़बड़ कर देगा, राइट। तो इसके लिए हम यहाँ पे कंसेप्ट और यूज करेंगे। हम क्या करेंगे, इस एफ एन एक्स की मैक्सिमम वैल्यू किस पॉइंट पर आ रही है ये पता करेंगे, ताकि हमारे पास एक्स आ जाए और वो एक्स को उठा के हम यहाँ रख दें तो फिर हम कंपैरिजन लगा सकते हैं। गेटिंग my point. तो वही हम करने वाले हैं कि एफ एन एक्स लिया हमने और इस एफ एन एक्स को हमने एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया और जीरो रखेंगे। So x is equal to plus minus root n जो आ रहा है वो हमारे पास एक्सट्रीम पॉइंट आ रहा है, वो मैक्सिमम भी दे सकता है और मिनिमम भी दे सकता है। तो हम क्या करेंगे, इसका डबल डेरिवेटिव निकालते हैं। डबल डेरिवेटिव निकाल के वन अपॉन रूट एन रखते हैं, तो हम जानते हैं कि यहाँ पे one upon root n plus one upon root n देने पर ये जो d two f n by d x square जो होगा लेस देन जीरो आ जाएगा। तो वन अपॉन रूट एन जो होगा वो क्या करेगा, इसको एफ एन एक्स को क्या करेगा, मैक्सिमाइज करेगा। इसका मतलब एम एन की वैल्यू हम यहाँ पे x is equal to one upon root n पे ले सकते हैं, राइट। तो वही हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो हम जानते हैं कि इसकी वैल्यू हमारे पास लेस देन जीरो आ रही at x is equal to one by root n. अब हम क्या करेंगे, सुन, ये जो वन अपॉन रूट एन है ये एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या कर देंगे, पुट कर देंगे, राइट। जब आपने एक्स की जगह वन अपॉन रूट एन रखा और उसको सिंप्लीफाई किया तो यार ये हमारे पास आ रहा one upon n power three by two, जिसे आप रखोगे तो ये आ जाएगा। और ये हमारे पास वैल्यू है तो हम क्या करेंगे, हम जानते हैं कि यार ये one upon two, one upon two n three by two है तो less than equal to one upon n three by two होगा। और ये हमारे पास पी सीरीज टेस्ट से क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है, तो यार ये भी हमारे पास क्या आ जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम बहुत इजीली इसको यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसमें एक और एग्जांपल देखिए तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना, sine x square plus n square x square. देखो यहाँ पे साइन आ गया, राइट। हम जानते हैं कि साइन की जो वैल्यू होती है वो वन और माइनस वन के बीच में होती है, राइट। तो यहाँ पे हम मोड वाला कंसेप्ट लगाएंगे तो हम यहाँ पे कंपेरिजन टेस्ट लगा सकते हैं, मतलब लाइक एम एन टेस्ट लगा सकते हैं। तो ये वन अपॉन एन स्क्वायर आ जाएगा और हम जानते हैं कि वन अपॉन एन स्क्वायर जो होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट, कन्वर्जेंट होता है, तो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट भी होगा। और ये अगर यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट तो यार ये भी हमारे पास क्या आएगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट का। बहुत इजीली हम आप इस तरह से पता कर सकते हैं और प्रूव कर सकते हैं, राइट। तो ये बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है जिसको हम एग्जाम में कर सकते हैं। सो ये वाला क्वेश्चन है और मैं चाहूंगा कि इस क्वेश्चन को आप मुझे करके बताएं कि यार ये जो है ये हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं है, और इसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड लगे, देखते ही हो रहा है वैसे तो, है ना। तो ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है।
और कैसी लग रही मेरी क्लासेस प्लीज़ आप कमेंट करके जरूर बताइए। लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। यूनिफॉर्मली कन्वर्जन की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप यहाँ जाके देख सकते हैं, जहां पर मैंने पहले दो वीडियो अपलोड किया, तीसरा ये है। एंड अगर आप जनरल एप्टीट्यूड के लिए CSIR NET के लिए आप तैयारी करना चाह रहे हैं या GATE के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं, मेरी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। मेरा नया चैनल जिस पे मैं काम कर रहा हूँ आप यहाँ जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।